तो इसमें शायद फार्मर के लिए भी कुछ होगा तो आप क्या मांगना चाते हैं सरकार से हम यह मांगना चाते हैं सरकार से एक तो जो वेजी टेबल्स हैं इसके उपर कुछ सबसीडी वगरा दी जाए दूसरा सबसीडी के अलावा इसका कोई रेट फाइनल किया जाए ताकि किसान को नुकसान नहीं हो क्योंकि सारे कोस्टिंग लगाने के बाद हमें सारा साल मेनत करने के बाद जब कोई पैसा नहीं बचता हम लोग माइनस में जाते हैं तो किसान का दिल तूटता है इसलिए नहीं जरनेशन जो है आने वाले टाइम में खेती में नहीं नहीं आना चाहती क्योंकि सब आदमी को चाहिए एक तो एसी के अंदर बैठ के काम करना अच्छा लगता है और जेव में पैसा चाहिए क्यों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस टाइम भी गर्मी में कित सब्सक्राइब का फाइदा है तो राइट नाव यह इंदे फिल्स अजी सेट इस अबाट सेवें थर्टी एंस तिल वेरी वेरी हॉट और यूमेट चैलिंजे सर्टनी देर मुदी सरकार आया नया सरकार तो वह लोग बोले हैं फार्मर का में उनको हेल्प करेंगे और जो कोलने की एक डाइवर्सिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स का बात बार बार आ रहा है क्या डाइवर्सिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स एक आंसर है आप लोगों के लिए अगर उसमें कुछ मदद मिल जाए तो उससे कुछ हेल्प होगा डाइवर्सिफिकेशन का फायता बहुत है उसमे क्योंकि आप देख रहे हैं कि बंडी के अंदर इतनी लेवर लगी हुई है जब तक आप कि अगर एक दिन भी लेवर नहीं आएगी तो बंडी आपकी खराब हो जाएगी उसके लिए लेवर भी चाहिए पैसा भी चाहिए हर कुछ टाइमिंग पर चाहिए हम लोग मोदी सरका क dall से ये चाहते हैं के आप कुछ ऐसे वर बंडार ताकि्व मंति के लिए आप फिक्सप्राइज करें ताकि फृब्लिक उसकी तरफ जाए आप जो भी हैं पफ़िइश नहीं लाना चाहते हैं वह लाएं लेकिन उसके रेट ऐसे करें कि किसान को दो पैसे अच्छे बचें कम से करें किसान को जो है पचास जार पर एकड़ सालाना बचत आएगी ही आएगी